हलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका मेरी इस यूटूब चैनल माई इंडियन रिल्वे जर्नीज में आज मैं आपके लिए ट्रेन जानका रिलाया हूँ ट्रेन नंबर 1611 अजमेर अमरीच सर एक्सप्रेस ट्रेन की लेकिन इसे से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा अगर आपने मेरे चैनल माई इंडियन रिल्वे जर्नीज को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन को भी प्रेस कर लें जिसे से मेरी हर अप्डेट जर्नी आप तक पहुंचती रहे फ्रेंड्स आज हमारी जर्नी राजस्थान के अजमेर सीटी से पंजाब की सबसे पवेत्र सीटी अमरित सर तक होने जा रही है इस अमरित सर एक्सप्रेस ट्रेंड से आज मैं आपको इस अजमेर अम्रित सर एक्स्प्स टेन की पूरी जानकारी दूंगा जैसे ट्रेन का टाइम टेबल रूट डिस्टेंस फेर स्टॉप्स आधी बाते हम इस वीडियो में करेंगे तो बने रहे हैं मेरे चैनल माई इंडियन रेलवे जर्नी सपर फ्रेंड्स यह अबिवार के दिन अम्रित सर जेक्षन पहुंचती है इस टेन के कुल 29 स्टॉप्स हैं इस टेन की मैक्सिमम परमीशबल स्पीड 110 किलोमेटर प्रती घंटा है वह एवरेज स्पीड 48 किलोमेटर प्रती घंटा है यह ट्रेन एक हजार आट किलोमेटर के डिस्टेंस को लगब WDP-4, WDP-4B या WDP-4D में से कोई एक हो सकता है फ्रेंट्स अगर हम बात करें इस टेन में लगने वाले कोचेस की तो इस टेन में ICF स्रेनी के 18 कोच हैं जिन में से 2 समाने गार्ड ब्रेक लगेज कोच, 4 समाने अनरक्षित कोच, 9 स्लीपर क्लास कोच, 2 AC 3 टायर कोच और 1 AC 2 अगर हम बात करें इस टेन में यात्रा करने के दोरान अज मेर जंक्षन से अमरित्सर जंक्षन तक के लगने वाले किराय की तो जनरल क्लास का 280 रुपए, इस लीपर क्लास का 490 रुपए, 3 AC का 1320 रुपए और 2 AC का 1890 रुपए है इस लिए लेटेस्ट वा अन्य स्टेशनों का सही की राय जानने के लिए भारतिय रेल्वे के रिजर्वेशन काउंटर या भारतिय रेल्वे की ओविशल वेबसाइट www.indianrail.gov.in पर जाकर जरूर कंफर्म कर लें तो चलते हैं फ्रेंट्स अब इस ट्रेंट के ठहराओ की और फ्रेंट्स यह ट्रेंट अजमेर जंक्शन से शाम 5 बचकर 55 मिनट पर फ्लेटवन नमबर 5 से अपने निधारिट समय से रवाना होती है इस ट्रेंट का पहला एस्टॉप की शंगर है जहांपर यह शाम 6 बचकर 21 मिनट पर पहुंसती है वा 6 बचकर 23 मिनट पर रवाना हो जाती है यहांपर इस ट्रेंट का दूसरा एस्टॉप फूलेरा जंक्शन है जहांपर यह रात 7 बचकर 5 मिनट पर पहुंसती है वा 7 बच कर 10 मिनट पर रवाना हो जाती है या परिश्यन का 10 मिनट का स्टाब है इस चेन का चौथा स्टाप गंधी नगर जैपूर है जहां पर रात बचकर vearkat 7 मिनट पर पाहंती है यह पर जॅर् पर सोब गेटो जगतपुरा है जहां पर जू भीए差 दो मिनट पर रवाना हो जाती है याँ पर इस च्छीन के साथो है चाल को एजएक्षन जाबर यह रात LIVE कर वालवर मिनिट पर पहुसती है तो दो मिनिट का मषेयर है kolay है तो पिए जाती है यहाँ परिश्ट्रेन का मात्र एक सटॉब है इस तैन का तुछ अलवर जंक्शन है जहा पर यह रहाँ दस बच कर 32 मिनट पर पुहुँचती है वह दस बचकर 35 मिनट पर रवाना हो जाती है यहां पर इस टेंग कर तीन मिनट का स्टॉब है इस ट्रेन का 13 वा एस्टॉप चर्खी दादरी है जहाँ पर ये रात 12 बच कर 59 मिनट पर पहुंसती है वह 12 बच कर 11 मिनट पर रवाना हो जाती है यहाँ पर इस ट्रेन का 2 मिनट का इस्टॉप है इस ट्रेन का चौधुवा इस्टॉप बीवानी जंक्शन है जहाँ पर ये रात एक बचकर 20 मिनट पर पहुंसती है वा एक बचकर 25 मिनट पर रवाना हो जाती है यहाँ पर इस ट्रेन का पांच मिनट का इस्टॉप है फ्रेंट्स अब हम पहुंच चुके इस टेन के पंदरवा इस्टॉप हिंसार जक्शन जहाँ पर हमने 503 किलोमेटर की आसरा कम्प्लेट कर ली है यह ट्रेन यहाँ पर रात 2 बच कर 20 मिनट पर पहुंसती है वह 2 बच कर 30 मिनट पर रवाना हो जाती है यहाँ पर इस टेन के 10 मिनट का इस्टॉप है इस टेन का 16 मिनट पर पहुंसती है यहाँ पर इस टेन के 4 बच कर 30 मिनट पर रवाना हो जाती है यहाँ पर इस टेन का 2 मिनट का इस्टॉप है इस टेन का 16 मिनट पर पहुंसती है यहाँ पर इस टेन का 20 मिनट का इस्टॉप कोट का पूरा जेक्शन है जहाँ पर इस सुबे के 6 बच कर 30 मिनट पर पहुंसती है यहाँ पर इस टेन के 22 बच कर इस्टॉप फिरोजपूर चाउणी में लोकोमोटी रिवर्स होता है इसलिए ट्रेन की दिशा उलड जाती है इस टेन का 23 बच कर तलवंडी है जहाँ पर इस सुबे के 8 बच कर 11 मिनट पर पहुंसती है यहाँ पर इस टेन का 25 मिनट पर इस्टॉप है इस टेन का 24 बच कर 46 मिनट पर पहुंसती है वर 9 बच कर 48 मिनट पर रवाना हो जाती है यहाँ पर इस टेन का 27 बच कर तेरह मिनट पर पहुंसती है यहाँ पर इस टेन का 28 बच कर तेरह मिनट पर पहुंसती है यहाँ पर इस टेन का 28 बच कर जलंदर शेहर जेक्शन है जहाँ पर इस टेन का 28 ब 12 बचकर 40 मिनट पर पहुंचती है वह 12 बचकर 45 मिनट पर रवाना हो जाती है यहाँ पर इस टेन का 5 मिनट का स्टॉप है इस टेन का सेके लाज स्टॉप 29 वा ब्यास जेक्शन है जहाँ पर यह दोपेर 1 बचकर 18 मिनट पर पहुंचती है वह 1 बचकर 20 मिनट पर रवाना हो जा और हाँ अभी तो हमारी जर्णी बाकी है उमीद है फ्रेंट्स आप सभी को मेरी वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई तो लाइक और कमेंट जरूर करें और हाँ अगर आप घूमने के परपस से अमरी सर जा रहे हैं तो अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर जरूर जाएं और अमरी सर के सभी टूरिस्ट प्लेस के बारे में जानें और वीडियो को इंजोई करें